नमस्कार दोस्तों, Defence show में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक बहुत ही फ्यूचरिस्टिक हाईटेक प्रोजेक्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट को मैं डिटेल में समझाऊंगा आपको, साथ ही ये भी बताऊंगा कि कैसे भारत ने अमेरिका, चीन और रशिया जैसे देशों को भी पीछे छोड़ दिया है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है। साथ ही लेटेस्ट डिफेंस अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बेंगलुरु में एशिया का सबसे बड़ा एयर शो इवेंट यानी कि एरो इंडिया चल रहा है, जहां पर विभिन्न उपकरणों और हथियारों का प्रतिदिन प्रदर्शन किया जा रहा है और दुनिया भर की सैकड़ों कंपनीज इसमें हिस्सा ले रही हैं। और इस इवेंट में जहां हमें हमारे फ्यूचर के प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी मिल रही है, वहीं ऐसे बहुत से इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स भी सामने आ रहे हैं जो कि अपने आप में बहुत ही अनोखे और लाजवाब हैं। ऐसे ही एक Concept HAL ने सबके सामने रखा है जो कि है ड्रोन स्वार्म्स पर आधारित। जी हाँ, आप में से बहुत से लोगों ने इस प्रोजेक्ट को डिटेल में समझने की रिक्वेस्ट की थी, तो इस वीडियो में हम जान रहे हैं कि ये Concept कैसे भारत को नई ऊंचाइयों पर लेकर जा सकता है। और दोस्तों, इस तरह का Concept फिलहाल सिर्फ भारत ने सामने रखा है। हालांकि इससे मिलते जुलते प्रोजेक्ट चीन और अमेरिका में चल रहे हैं, लेकिन HAL का ये Concept अपने आप में बेहद यूनिक है। तो बेसिकली सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि इसमें किस टेक्निक का यूज होने जा रहा है। तो इस सिस्टम को नाम दिया गया है कैट्स, यानी कि कॉम्बैट एयर टीमिंग सिस्टम। और इस सिस्टम में इस्तेमाल किया जाता है यूएवीज का, यानी कि अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स का। दोस्तों, आपको बता देना चाहूंगा कि यूएवीज भविष्य के हथियार हैं और आने वाले समय की सारी लड़ाइयां इन्हीं से लड़ी जानी है। और कैट्स में ये यूएवीज एक मदरशिप या फिर कहें मेन फाइटर प्लेन के साथ उड़ते हैं। और फिलहाल इस मदरशिप प्लेटफॉर्म को तेजस के तौर पर दर्शाया गया है, यानी कि तेजस के साथ ही ये यूएवीज जुड़े हुए होते हैं और तेजस से ही, जो कि एक मेन शिप की तरह काम करता है, वहां से इन्हें कंट्रोल किया जाता है। अब इस सिस्टम में भी तीन टाइप्स के ड्रोन स्वार्म्स हैं। दोस्तों, जो पहले प्रकार का ड्रोन है वो है कैट्स वॉरियर, और ये ड्रोन तेजस से अलग उड़ान भरता है और तेजस के थ्रू ही इसे कंट्रोल भी किया जाता है। और अभी मिल रही जानकारी के हिसाब से ऐसे तीन से चार कैट्स वॉरियर तेजस के साथ उड़ान भर सकेंगे। दोस्तों, ये cats warrior semi stealth drones हैं। इसका मतलब ये हुआ कि दुश्मन के रडार के लिए इन्हें ट्रैक करना बेहद मुश्किल होगा, क्योंकि ये साइज में भी नॉर्मल एयरक्राफ्ट से बेहद छोटे हैं। दोस्तों, ये ड्रोन्स मदरशिप के आगे उड़ते हैं और आगे से जो भी डेटा और इनपुट इन्हें मिलता है उसे ये कलेक्ट करके मदरशिप में भेज देते हैं, जिससे कि मेन फाइटर पीछे रहकर बिना किसी जोखिम के ये पता लगा सकता है कि आगे आखिर चल क्या रहा है। और इसी के साथ ही इन वॉरियर ड्रोन्स को एम्यूनिशन से भी आर्म किया गया है, जिससे अगर कोई दुश्मन का एयरक्राफ्ट सामने से आता है तो उसे भी ये ट्रैक कर सकते हैं। और इस समय पर इनका पूरा कंट्रोल मेन फाइटर के पायलट के पास होता है। दोस्तों, डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज से इन्हें कंट्रोल भी किया जा सकता है, जो कि एक बहुत ही बड़ी रेंज है।
इसके बाद जिस तरह से आप फोटोज में देख सकते हैं कि जो cats hunter यूनिट है वो तेजस से इंटीग्रेटेड है। दोस्तों cats hunter को आप एक मिसाइल के रूप में इमेजिन कर सकते हैं जिसके अंदर बेबी ड्रोन्स भरे हुए हैं। जी हाँ, ये मिसाइल 200 किलोमीटर की रेंज में मार कर सकती है, जिस दौरान इसके अंदर के बेबी ड्रोन्स को मेन फाइटर की कमांड से रिलीज भी किया जा सकता है और ये ड्रोन्स अपने टारगेट को आइडेंटिफाई करके उसे डिस्ट्रॉय करते हैं। इसके बाद जो तीसरी यूनिट आप देख रहे हैं यानी कि कैट्स अल्फा, दोस्तों ये एक प्रकार का ग्लाइडर है और इसके अंदर भी छोटे-छोटे बेबी ड्रोन्स भरे हुए हैं। दोस्तों इस ग्लाइडर को मेन फाइटर प्लेन से पायलट जब फायर करता है तब ये 100 किलोमीटर की रेडियस तक ट्रैवल कर सकते हैं, जिसके बाद ये छोटे-छोटे ड्रोन्स के झुंड रिलीज करते हैं और ये ड्रोन्स एल्गोरिदम की मदद से एनिमी टारगेट्स को आइडेंटिफाइड करके उसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गई इन तीन यूनिट्स की बात। अब बात कर लेते हैं इनके फायदों की कि किस तरह से ये एक बहुत ही क्रांतिकारी कॉन्सेप्ट है। दोस्तों हालांकि चाइना ने भी ड्रोन स्वार्म्स पर आधारित सिस्टम डेवलप किए हैं, लेकिन चीनी सिस्टम में इन ड्रोन्स को जमीन में रखे लॉन्चर की मदद से लॉन्च किया जाता है। लेकिन HAL ने यह कॉन्सेप्ट डेवलप किया है, इन ड्रोन स्वार्म्स को हम हवा से लॉन्च कर सकते हैं, जिससे कि यह फायदा होगा कि इनकी रेंज बेहद ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि इनकी रेंज कई सौ किलोमीटर्स में है, तो बिना दुश्मन के बॉर्डर के अंदर घुसे हम टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकेंगे। और इसमें सबसे खास बात यह है कि इन ड्रोन्स को लॉन्च करने के बाद भी कंट्रोल किया जा सकता है, जिससे कि अगर हमारा टारगेट अपनी पोजीशन बदल भी लेता है तो भी एल्गोरिदम उस चीज को आइडेंटिफाई करके उसे डिस्ट्रॉय कर सकता है। और यही क्षमता इस कॉन्सेप्ट को बहुत ही घातक बना देती है और इससे हम बस अपने मेन फाइटर्स और अपने पायलट को बिना रिस्क में डालकर दुश्मन टारगेट को तबाह कर सकते हैं। इससे यह फायदा है कि अगर दुश्मन की कोई मिसाइल काउंटर अटैक भी कर देती है तो फिर हमें मेन फाइटर जेट जो कि बहुत ही कॉस्टली है उसका नुकसान नहीं उठाना पड़ेगा, क्योंकि ये मिसाइल मेन फाइटर से पहले स्वार्म ड्रोन्स को काउंटर करेगी और वहीं हम अपने पायलट को भी सुरक्षित रख पाएंगे। तो दोस्तों HAL के हिसाब से इस कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिकल रूप देने में तीन से चार सालों का समय लग सकता है, लेकिन अगर ये कॉन्सेप्ट सफल हो जाता है तो एयर टू एयर कॉम्बैट में ये एक बहुत ही बड़ी क्रांति लेकर आएगा और इससे भारत को एक बहुत ही बड़ा मिलिट्री एज भी मिलेगा। और हमें यह भी देखने को मिल सकता है कि कोई अमेरिका या इजराइल जैसा बड़ा देश भारत को हथियार बेचने के बजाय इस तरह की टेक्नोलॉजी हमसे खरीद रहा है। तो आप क्या कहना चाहेंगे HAL के इस धांसू आइडिया के बारे में? कमेंट सेक्शन में बताएं। साथ ही ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।